हेलो दोस्तों स्वागत है आप सबका आपने दूद की पनीर की सबजी तो बहुत खाई होगी लेकिन क्या आपने अंडे की पनीर की सबजी खाई है जी है दोस्तों आपने उचा सही सुना आज में बनाने जारी हो अंडे की पनीर की सबजी तो चलिए स्टार्ट करते हैं बना कर दो या जाल कर बहुत अच्छी स्वरक्त से भेट लेंगे और इसके लिए हम देंगे एक पुलठीञ्य के चिक्टीञ्टर होता है जिसमें सब्जी लात है वह पॉलठी उसमें हम सारे बेटर को डाल देंगे और इस तरह से पनी को बांद देंगे और एक कटोरे में हम बर्तन में पानी को गर्म करेंगे और जब बॉयल होने लगे पानी तो इसको हम इसमें डाल देंगे और एक थाली की मदश्य से धब देंगे जब तक यह बॉइल हो रहा है तब तक हमासाला रेडी कर लेंगे इसके लिए मैंने लिया है अध्रक लहसु जीरा मरीच इन सबको अच्छी तरीके से हम मसा पेस्ट बना लेंगे उसके देखिए अब यह उबल गया है यह इस तरह से फूल कर पूरी पलोतिन भड़ गया है द देखिए इस तरह से इसको हम इस तरह से पनी से निकाल लेंगे और हम जिस तरह से आपको सेप चाहिए बारा छोटा जैसे हम पनी रखते हैं इस तरह से मिसे पीश में काट लेंगे हमने सारे पनी को इस तरह से काट लिया देखिए इस तरह से अब देखिए हम प्याज टामाटर और हरी मिर्च को इस तरह से दर दर पीश लेंगे आप मसाले में डालेंगे धनिया पौडर हल्दी पौडर और तो अब तेल कराए नहीं तेल करेंगे इसमें पौरन डालेंगे देजपत्ता एक सुखी लाल जीरा शट्सो और और तो थोरी से घंडाल कर इसमें डालेंगे जो थो माटर हरी मिच का ड़ दरदा पेश्ट था वह डाल देंगे और इसे बहूंत जब या दापक जये तब में चुन डालेंगे और इसमें स्वाद के नुखना नमक डालेंगे और अच्छी तरिके से मसाले को मूल लेंगे देखें अमारा मसाला भून गया है इस तरह से अब में यह ढलेंगे पानी रस हमें गाड़ा रखना है अब कुछ ऐसा रखना पतला गारा लेकिन गारा बहुत ही टेस्ट लगता है देखे इस तरह से अब हम इधर पनीर को फ्राइ करेंगी अब सारे पनीर को मैंने इस तरह से फ्राइ कर लिया है देखे इस तरह से सुनला होने तक हम फ्राइ कर लेंगे अब हमारा जो रस बन गया है उसे हम थोड़ी सब वाइल कर लेंगे करम कर लेंगे उसके आद हम सारे पनीर को इसमें डाल देंगे और थोड़ी देरी के लिए बॉइल होने देंगे अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा गरम मसाला एक चंबत पनीर मसाला और थोड़ी सी कसूरी मेथी और हारा धनिया काटकर हम इसमें डाल देंगे और थोड़ी दर के लिए मिला देंगे अमारा पनीर रेड़ी है आप लोग जरूर ट्रैक कीज़गे वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाई